तो आज अब आपके साने एक नए कॉशन हम लेके आए हैं उसका नाम है SPIN BARKET APPEARANCE OF CERVICAL MUCUS IS THE SIGN OF SPIN BARKET APPEARANCE OF THE CERVICAL MUCUS IS THE SIGN OF PREGNANCY, MANUSTRATION, OVULATION, MINARCH तो इस कॉशन के अब अब आप अंसर के तरफ जाएंगे तो तो कि SPIN BARKET का मतलब क्या होता है SPIN BARKET का मतलब होता है कि जब आपके CERVICAL MUCUS STRETCHY हो जाए और वो कब होता है? OVULATION के वक्त होता है तो SPARM जो है ऐसे MUCUS को असानी से PENETRIT कर सकता है और फिर PREGNANCY के चांसे पूरे पूरे रहते हैं तो अगर आप SLIDE के बीच में इसे अपने CERVICAL MUCUS को लेंगे तो वो 6 cm तक STRETCH हो सकता है और यह FERTILE PERIOD सबसे BEST होता है PREGNANCY होने के लिए और यह 10-17 दिन तक यह FERTILE PERIOD रहता है तो अगर आप PREGNANCY नहीं चाहते हो तो इस PERIOD को AVOID कर सकते हैं तो इस PERIOD में आप COPULATION कर सकते हैं पर इसके बाद OVOLUATION के बाद यह जो आपका CERVICAL MUCUS है वो ठीक हो जाएगा और इसके बाद SPAM इसको PENETRATE नहीं कर पाएगा PROGESTORON के effect की वजह से तो इसलिए इस CONCER आएगा OPTION झालने हो जाएगा